अस्सलाम viewers, welcome to my channel Life Spectrum. I hope आप लोग सब खैर आफ़ियत से होंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि आजकल स्ट्रॉबेरीज़ का सीज़न चल रहा है और स्ट्रॉबेरीज तकरीबन हर घर में ही पसंद की जाती हैं। ना कि ये बहुत मज़े की होती हैं बल्कि ये बहुत इकनॉमिकल भी होती हैं। सो, आज की इस वीडियो में मैं आपसे एक strawberry डिज़र्ट की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। हम लोग बनाएंगे strawberry swiss roll. सबसे पहले एक बोल में तीन अंडों की सफ़ेदी शामिल करेंगे। इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से अंडों को बीट करेंगे सात से आठ मिनट तक के लिए मीडियम स्पीड पर। इसी दौरान अंडों की सफ़ेदी में एक कप पिसी हुई चीनी शामिल करेंगे। चीनी एक साथ नहीं डालेंगे, पहले आधी डालेंगे, फिर बीट करेंगे, फिर बाकी डाल देंगे। फिर मज़ीद बीट करेंगे, तब तक बीट करेंगे जब तक कि इसमें सॉफ्ट पीक्स फॉर्म ना हो जाएं। सॉफ्ट पीक्स फॉर्म होना शुरू हो चुकी हैं। अब हमारा एग वाइट मिक्सचर तो रेडी हो चुका है। चलिए दूसरे पार्ट की तरफ चलते हैं। एक दूसरा बोल लेंगे और उस पर तीन अंडों की जर्दी शामिल करेंगे और एक विस्क की मदद से इसको बीट कर लेंगे, यानी कि फेंट लेंगे। याद रखिएगा कि इन तीन अंडों की सफ़ेदी को हम पहले वाले स्टेप में यूज़ कर चुके हैं। एक कप मैदा लेंगे और अंडों की जर्दी में छान कर शामिल करेंगे। एक कप दूध शामिल करेंगे। पहले आधा कप दूध डालेंगे और बाकी आधा कप बाद में डालेंगे जब बैटर की कंसिस्टेंसी सेट करेंगे। Half cup oil, half cup milk जो मैंने कंसिस्टेंसी सेट करने के लिए रिज़र्व करके रखा था। बैटर की कंसिस्टेंसी सेट करते वक्त दूध को थोड़ा थोड़ा करके शामिल करेंगे और मिक्स करते जाएंगे। बैटर की कंसिस्टेंसी देखें ऐसी होनी चाहिए, ना ये बहुत पतला है और ना ये बहुत गाढ़ा है। Baking powder one and half teaspoon यानी कि डेढ़ चाय का चमचा। Baking soda one teaspoon, vanilla essence half tablespoon. इन सब इंग्रेडिएंट को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। जर्दी और मैदे के मिक्सचर को हम एग वाइट मिक्सचर में ऐड करेंगे और स्पैचुला की मदद से फोल्ड करेंगे। बेकिंग ट्रे को मैंने पहले ही तैयार कर लिया था, ऑयल से ग्रीस किया था और पार्चमेंट पेपर रख दिया था। बैटर को बेकिंग ट्रे में शामिल करेंगे और स्पैचुला की मदद से स्प्रेड करेंगे।
एक फ्लैट सरफेस पे तीन से चार बार ट्रे को टैप करेंगे ताकि एक्स्ट्रा एयर या एयर बबल्स जो हैं वो निकल जाएं। ओवन को प्री हीट कर लिया था 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे फॉर फाइव मिनट्स और केक को बेक होने रखते हैं 180 डिग्री सेंटीग्रेड पे आठ से दस मिनट तक के लिए। केक बेक हो चुका है, इसको ठंडा होने देंगे। जब केक ठंडा हो जाएगा तो हल्के हाथ से इसका बटर पेपर को अलग कर लेंगे। केक की साइड चेंज कर लेंगे और इसकी फ़र्स्ट लेयर को पील ऑफ कर लेंगे हल्के हाथ से। नीट लुक देने के लिए छुरी की मदद से किनारों को कट कर लेंगे। अब हम strawberry swiss roll की फिलिंग प्रिपेयर करते हैं। एक बोल में शामिल करेंगे chilled whipped cream one cup. इसको इलेक्ट्रिक बीटर की मदद से बीट करेंगे, तब तक बीट करेंगे जब तक कि सॉफ्ट पीक्स फॉर्म ना हो जाएं। Vanilla essence one teaspoon, strawberry pulp one cup. मैंने स्ट्रॉबेरीज़ को ब्लेंडर में ब्लेंड कर लिया था। इस मिक्सचर को तीन से चार मिनट तक के लिए मिक्स करेंगे और एक पाइपिंग बैग में निकाल लेंगे। क्रीमी मिक्सचर को इवनली स्प्रेड कर लेंगे और साथ साथ में strawberry के चंक्स भी शामिल करेंगे। केक को बाहर से भी इसी क्रीमी मिक्सचर से अच्छी तरह कोट कर लेंगे। बहुत डिलीशियस सा strawberry swiss roll तैयार हो चुका है और इसको मैंने टॉप किया है फ्रेश strawberry से। Strawberry का सीज़न ख़त्म होने से पहले आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कर लीजिएगा और हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा। I hope आपको ये रेसिपी अच्छी लगी होगी। इसको लाइक एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। इंशाअल्लाह ताला हम बहुत जल्द एक और रेसिपी के साथ आएंगे। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।